Hello guys, this is me Ziaul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपके Practical में क्या आने वाला है और nature study and still life क्या होता है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। और यहाँ पर हम कुछ nature study and still life की ड्राइंग भी आपके साथ शेयर करेंगे, जिसे आप अपनी पोर्टफोलियो फाइल में बना सकते हैं और आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कैसे आपको चीज़ें बनाने के लिए आने वाली है आपके Practical में। तो उससे रिलेटेड हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, बात करेंगे। और आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आप लोगों को किस टाइप की आ, मतलब क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस आ रही हैं, तो उसी से रिलेटेड हम वीडियोस बनाते हैं। यहाँ पर हम सारी कमेंट्स पढ़ते हैं और जैसे जिस कमेंट का हमें लगता है कि इस पे वीडियो बनाना चाहिए तो हम उस पर वीडियो बनाते हैं। और ज़्यादातर जो हमारी वीडियो रहती हैं वो कमेंट्स के आधार पर ही रहती हैं, ऐसा नहीं है कि हम खुद से ऐसी वीडियोज़ ये बना रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वेरीज़ हैं इससे रिलेटेड कि Practical में क्या होने वाला है। तो चलिए अभी हम एक एक करके बात कर लेते हैं। पहले हम बात करते हैं स्टिल लाइफ की। तो स्टिल लाइफ में क्या होता है, स्टिल लाइफ में वो चीज़ें रखी जाएंगी आपके पास जिनके अंदर जान नहीं होती है, जिसे निर्जीव कहते हैं हिंदी में, तो वो स्टिल लाइफ रहता है। एंड, uh, जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, ठीक है, वो चीज़ें आपके सामने रखी जाएंगी, जिसमें जैसे जार, ग्लास, जग या बुक और, uh, पेन होल्डर, ये चीज़ें जो भी ईज़िली अवेलेबल होती हैं स्कूल में, वो चीज़ें आपके सामने रखी जाती हैं। एंड इसके अलावा अगर आप बात करें नेचर स्टडी की, तो नेचर स्टडी में आपको कोई भी फ्लावर, जैसे, अ, जो हमारे नॉर्मल फ्लावर्स हैं, जो बेसिक फ्लावर्स हैं, जो हमें हर जगह मिल जाते हैं, जैसे हो गया हमारा, अ, अ, हिबिस्कस हो गया एंड, अ, रोज़ हो गया, तो ये सारे स्कूल्स में, या फिर ओ कनेर हो गया, तो ये वाले जो फ्लावर्स होते हैं ये हर स्कूल में मिल जाते हैं, तो वहाँ से छुटा करके आपके सामने रख दिए जाते हैं अगर आपको नेचर स्टडी करना है। वर-, वरना, अ, ज़्यादातर जितने भी स्कूल्स हैं वो स्टिल लाइफ ही करवाते हैं, नेचर स्टडी कोई कोई करवाते हैं। तो Practical में अब क्या होने वाला है, आप अपनी स्क्रीन पर अब देखेंगे कि कैसे कैसी आपकी, अ, चीज़ें आने वाली हैं बनाने के लिए और क्या बनाना है आपको अपने painting के Practical में, उससे रिलेटेड यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं। तो आपको जैसे अभी आपके स्क्रीन पर कुछ, अ, बेसिक शेप्स देखने को मिल रही होंगी, ये सबसे ज़्यादा बेसिक शेप्स होते हैं और इनसे रिलेटेड ही सारे शेप्स हमारे बनते हैं। जैसे कि जितने भी बर्तन होते हैं तो इन शेप्स के अकॉर्डिंग ही वो होते हैं। जैसे अगर हम ग्लास की या जग की या जार की बात करें तो जैसे आपके सिलेंडर यहाँ पर दिख रहा है, तो ये होता है जग जार ग्लास के, अ, जैसा, तो ये, अ, एक चीज़ हो गई आपकी। और ये जैसे कोई बॉक्स वगैरह रहते हैं, अगर जैसे बॉक्स आपके सामने रख दिया जाए, वैसे तो आपके सामने तीन या चार चीज़ें रखी जाने वाली हैं आपके Practical में और आपको सामने से देख करके बनाना होगा। अब आप देखेंगे कि आप कौन-कौन से यहाँ पर हमने सजेशंस रखे हैं, आप अपनी पोर्टफोलियो में बना सकते हैं और कैसे-कैसे आपके, अ, स्कूल में रखे जा सकते हैं आपके सामने। तो यहाँ पर बेसिकली आपको सामने से देख करके ही बनाना होगा, इसमें कोई मेमोरी ड्राइंग नहीं है, वो आपके फर्स्ट टर्म में हो चुकी है। और सेकेंड थिंग, जो हमारी फाइल या पोर्टफोलियो की बात चल रही है कि कैसे क्या-क्या चीज़ें हमें उसमें बनानी है, तो आप सेकेंड टर्म के लिए, अगर सिर्फ सेकेंड टर्म के लिए बना रहे हैं तो उसमें nature study and still life ही बना देंगे तो काफ़ी, अ, मतलब ठीक रहेगा, उससे ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी बहुत सारे स्कूल्स आपसे कुछ कॉम्पोजिशन बनाने के लिए पूछेंगे और कुछ, अ, और तरह की ड्राइंग बनाने के लिए पूछेंगे और आपसे कहा जाएगा कि आप कुछ फ्रेम्स करवा के लेकर के आइए या फिर आप कैनवस बनाइए। तो यार ये सारे अपने अपने स्कूल का, अपने आपके स्कूल के टीचर का अपना अपना फंडा रहता है, जो जो करवाना चाहते हैं वो वो, वो ही करना पड़ता है। और वैसे cbse ने नहीं मांगा कि आपसे कोई अलग से आप कैनवस बनाइए या कुछ बनाइए, ठीक है। cbse ने सिर्फ आपसे कहा है कि सिर्फ आपके दो ड्राइंग्स उन्होंने लेने होंगे जो कि सबसे बेस्ट होंगे, और बाकी के सिक्स सेवन और जितना भी आपने प्रैक्टिस किया है टर्म टू में वो आप लेकर के जा सकते हैं। और फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म दोनों के लेके जा सकते हैं तो भी बेहतर रहेगा, या फिर एक ही फाइल में आपने चीज़ें की हैं फर्स्ट टर्म की और सेकंड टर्म की तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप पूरी फाइल ले जा सकते हैं वहाँ पर। यहाँ पर कुछ बर्ड्स की आवाज़ें आ रही होंगी, ये बातें कर रहे हैं मेरे पीछे, जैसे मैं आप लोगों से यहाँ बात कर रहा हूँ तो वो आपस में बात कर रहे हैं, या उनका कोई ट्यूटोरियल चल रहा होगा तो उसके बारे में तो हम क्या ही कह सकते हैं, क्या बातें हो रही हैं उनकी। यहाँ हम नेचर के साथ इसलिए आए हैं क्योंकि आज नेचर पे हम बात कर रहे थे तो इसलिए नेचर के साथ आए हैं। और बस यही है, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं है। ये आपको बेनिफिशियल रहेगा और आपको समझ आया होगा क्या क्या आपको करना है आपके आपके Practical में। तो आज की वीडियो चलिए यहीं एंड करते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.